So hello guys, what's up, I hope you are doing well. So आज के इस वीडियो के अंदर हम जानने वाले हैं isomers के बारे में। isomers क्या होते हैं और कितने टाइप के होते हैं। ये जो आइसोमर वाला टॉपिक है क्लास इलेवेंथ ऑर्गेनिक chemistry का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और यहाँ से क्वेश्चन आने की हमेशा संभावना बनी रहती है। क्वेश्चन आने की बात नहीं है, ये एक बेसिक सा टॉपिक है जिसके बारे में आपको जो है नॉलेज होना चाहिए। इस वीडियो के अंदर बेसिकली हम डिस्कस करेंगे आइसोमर के बारे में। ना आइसोमर हमारे पास दो टाइप के होते हैं, structural isomer and stereo isomers. क्योंकि ये टॉपिक हमारे पास बहुत बड़ा है, आइसोमर वाला ये टॉपिक काफ़ी बड़ा है, तो मैंने इसको दो पार्ट में डिवाइड किया है इस वीडियो को। इस वीडियो के अंदर बेसिकली हम डिस्कस करेंगे आइसोमर के ओनली वन पार्ट को, मतलब इसका जो पहला टाइप है structural isomers. अब structural isomers में भी आगे जाके डिवीजन आ जाएगा, तो उसको हम जो है आज यहाँ पर डिस्कस करेंगे। और जो दूसरा टाइप आ जाता है यहाँ पर आइसोमर में हमारे पास स्टीरियो isomers, उसको हम सेकंड वीडियो के अंदर कवर करेंगे। सो, आ जाते हैं हमारे टॉपिक के ऊपर। So what are isomers? So students, आपको पता होगा कि हमारे पास कुछ ऐसे कंपाउंड्स होते हैं, कुछ ऐसे केमिकल कंपाउंड्स होते हैं जिनका केमिकल फार्मूला तो सेम होता है, लेकिन उनकी जो फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टी है वो अलग-अलग होती है। तो ऐसे कंपाउंड्स को हम कहते हैं isomers. मींस आइसोमर हमारे पास कुछ ऐसे कंपाउंड्स होते हैं जिनका केमिकल फार्मूला तो सेम होता है, लेकिन उनकी जो फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टी होती है वो अलग-अलग होती है। केमिकल फार्मूला दोनों का सेम, दो कंपाउंड है, दोनों का केमिकल फार्मूला सेम, लेकिन दोनों की फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज अलग-अलग। सो, आगे डिस्कस करेंगे इसको, पहले इसकी डेफिनेशन लिख लेते हैं। सो व्हाट आर isomers? तो आइसोमर हमारे पास क्या है? isomers आर, आप नोट करें, isomers are the compounds, isomers are the compounds having, having same molecular formula, same molecular formula but, but different, but different physical and physical and chemical, chemical properties, physical and chemical properties. तो इनको हम isomers कहते हैं, मतलब ऐसे कंपाउंड्स जिनके केमिकल फॉर्मूला सेम है लेकिन उनकी फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टी कैसी होगी, अलग-अलग होगी। नाउ इसके टाइप को हम यहाँ पर बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पर जो है डिस्कस करेंगे। एक बात और, आपने इसको रटना नहीं है, यहाँ पर आपने ये सोच के नहीं चलना है कि आइसोमर एक क्वेश्चन है और इसको हम जल्दी से इसको रट लेंगे, है ना, तो हमारा काम चल जाएगा, ऐसा नहीं है। ये काफ़ी बेसिक यहाँ पर कुछ कॉन्सेप्ट है जो ऑर्गेनिक chemistry है, सिर्फ आइसोमर की बात नहीं है। जो आपकी ऑर्गेनिक chemistry है क्लास इलेवेंथ की, वो आपका एक तरह से हम देखें कि फाउंडेशन है, वो आपकी बिल्कुल आपको जो है वो फिंगर टिप्स पर होनी चाहिए, वो बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए, क्योंकि अगर यहाँ पर आप जो है रट्टाफिकेशन करोगे तो आगे जाके आपको जो है प्रॉब्लम आएगी, ऑर्गेनिक आपकी वीक होगी अगर यहाँ पर अगर आप ध्यान नहीं दोगे। सो ये थे तो हम आइसोमर की डेफिनेशन हमने लिख ली यहाँ पर। नाउ अब डिस्कस कर लेते हैं कि आइसोमर कितने टाइप के होते हैं। तो मैंने आपको कहा कि आइसोमर हमारे पास दो टाइप के होंगे। कौन-कौन से होंगे हमारे पास? फर्स्ट हमारे पास आ जाता है structural isomers, structural isomers, structural isomers, और सेकंड हमारे पास आ जाते हैं स्टीरियो, सेकंड हमारे पास आ जाते हैं स्टीरियो isomers. जैसा कि मैंने आपको कहा कि इस वीडियो के अंदर ओनली हम जो है structural isomers को ही डिस्कस करेंगे। ये structural isomer अपने आप में ही काफ़ी बड़ा टॉपिक है, आपको जैसे जैसे हम वीडियो में आगे चलेंगे आपको समझ में आता जाएगा। इसको हम सेकंड वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। इसके भी हालांकि आगे जाके तीन टाइप हो जाते हैं, इसमें हम डिस्कस करेंगे structural isomers के बारे में। तो आपको यहाँ पर पता लग गया कि isomers क्या होते हैं, मतलब कुछ ऐसे कंपाउंड जिनकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टी सेम है, सॉरी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टी कैसी है, डिफरेंट है, और उनका केमिकल फार्मूला कैसा है, सेम है। अब एक बात यहाँ पर आपने ध्यान रखनी है, बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं वो इसकी डेफिनेशन इस तरह से लिखते हैं isomers की, the compounds having the same molecular formula but different structural formula. ये वाली डेफिनेशन आपने नहीं लिखनी है, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि जितने भी हमारे पास isomers है उनका केमिकल फार्मूला तो सेम है लेकिन स्ट्रक्चरल फार्मूला अलग-अलग हो। अब कई कंपाउंड हमारे पास ऐसे हैं जिनका मॉलिक्यूलर फार्मूला भी और स्ट्रक्चरल फार्मूला भी सेम है, लेकिन फिर भी वो फिजिकल और chemical properties different different show करते हैं, तो इसलिए हम इस डेफिनेशन को नहीं लिख सकते हैं। जब हम स्टीरियो isomers में आएंगे तब आप इस जो मैं कह रहा हूं इसको बेटर तरीके से समझ पाएंगे। यहाँ पर हमारा टॉपिक है structural isomers, तो हम आ जाते हैं structural isomers के ऊपर। तो अभी हम डिस्कस करेंगे ओनली structural isomers को, जैसा कि मैंने आपको कहा था। सो आप हेडिंग डाल दें structural isomers, structural isomers. इसमें आप एक, एक चीज़ आप इसमें और ऐड कर दो। मैंने आपको क्या लिखवाया, जहां पर आपने नोट किया the compounds having same molecular and chemical form, having same molecular formula are known as same molecular formula but different physical and chemical properties, उनको हम कहते हैं isomers. उसके आगे आप एक लाइन को ऐड कर दो, वहां पर आपको लिख लो, वहां पर आप एक लाइन ऐड कर दीजिए, And this phenomenon is known as, and this phenomenon is known as isomerism, है ना। उसके आगे आपने ऐड करना है and this phenomenon is known as isomerism. तो यहाँ पर हम डिस्कस कर रहे थे structural isomers को, structural isomers, structural isomers को। सो structural isomers क्या होते हैं? जैसा कि हमने अभी आइसोमर की डेफिनेशन, अगर आपने कॉमन आइसोमर लिखा है सिर्फ, तब हम ये नहीं लिख सकते कि वो वाले कंपाउंड जिनका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला तो सेम है लेकिन स्ट्रक्चरल फॉर्मूला अलग-अलग है, है ना। जब हम कॉमन डेफिनेशन लिख, लिख रहे हैं, मतलब सिर्फ सिंपल आइसोमर लिख रहे हैं, तब हम ये लिखेंगे कि the compounds having same molecular formula but different physical and chemical properties. लेकिन जो हमारे पास ये फर्स्ट टाइप आ जाता है इसका structural isomers, structural isomer ये हमारे पास जो आ जाता है, जब हम ये structural isomers लिख लेते हैं तब हम यहाँ पर लिख सकते हैं the compounds having same molecular formula but different structural formula, उनको हम क्या लेते हैं structural isomers. मतलब ये structural isomer हमारे पास कुछ ऐसे आइसोमर होते हैं जिनका जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होता है वो तो सेम होता है, लेकिन जो स्ट्रक्चरल फॉर्मूला इनका होता है वो अलग-अलग होता है। उसको हम देखेंगे कि कैसे इनका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला जो है अलग-अलग होता है। जो पहले इसके टाइप लिख लेते हैं हम। इसके जो है हमारे पास, अ, तीन टाइप, अ, इसमें हम देख लेते हैं कि टाइप इसमें कितने हैं। सॉरी, इसमें हमारे पास जो है थ्री टाइप्स आ जाएंगे, है ना। इसमें हमारे पास आ जाएंगे, अ, थ्री नहीं, सॉरी, इसमें हमारे पास आ जाएंगे फाइव टाइप्स। कौन कौन से फाइव टाइप्स आएंगे उनको हम एक एक करके यहाँ पर डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले हम structural isomer की डेफिनेशन लिख लेते हैं। structural isomers क्या होते हैं? जैसा कि मैंने आपको कहा कि structural isomers हमारे पास कुछ ऐसे isomers होते हैं जिसका केमिकल फार्मूला जिनका अलग, जो मतलब structural isomer हमारे पास कुछ ऐसे कंपाउंड्स होते हैं जिनका हमारे पास जो केमिकल फार्मूला है वो तो हमारा सेम रहेगा, लेकिन जो स्ट्रक्चर है मॉलिक्यूल का, आ, जो स्ट्रक्चर है उस कंपाउंड का वो जो है अलग-अलग रहेगा। सो यहाँ पर इसकी डेफिनेशन लिख लेते हैं पहले। What are structural isomers? The compounds, the compounds, the compounds having, the compounds having same molecular formula, same molecular formula but different structures, but different structures, but different structures. That is, इसके आगे आप लिख सकते हो that is different, different arrangement of, Different arrangement of atoms and atoms, atoms और ग्रुप ऑफ एटम्स और ग्रुप ऑफ एटम्स इन कंपाउंड्स। तो ये हमारे पास आ गया structural isomers. तो structural isomers के में क्या होगा, structural isomer में जो मॉलिक्यूलर फार्मूला होगा वो दोनों का सेम होगा, मतलब जो भी हमारे पास कंपाउंड्स है उनका मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होगा, लेकिन उनके स्ट्रक्चर जो है डिफरेंट डिफरेंट होंगे। स्ट्रक्चर डिफरेंट कैसे होंगे, यहाँ पर देखो स्ट्रक्चर डिफरेंट कैसे होंगे वो आपको यहाँ पर जब हम इसके टाइप को डिस्कस करेंगे तो यहाँ पर वहाँ पर आप समझ जाओगे। आप बस इतना समझ लो जो एटम्स और ग्रुप ऑफ एटम्स है, मतलब यहाँ पर आप इतना समझ लो, जैसे मान लो एक कंपाउंड ऐसा है हमारे पास जिसमें कार्बन है, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, है ना। दो हमारे पास कंपाउंड ऐसे हैं जिनके अंदर दोनों के अंदर सेम नंबर ऑफ कार्बन है, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, है ना। उनमें केमिकली अगर देखा जाए, अगर उनका केमिकल कंपोजिशन उनकी अगर देखी जाए तो कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की रेशियो सेम है, लेकिन आप देखोगे आगे जो टाइप हम देखेंगे रेशियो, हालांकि केमिकल जो हमारे पास, जो हमारे पास उसकी एंटिटीज़ है उनकी रेशियो सेम है, लेकिन फिर भी हम देखते हैं कि उनकी जो स्ट्रक्चर्स होते हैं वो अलग-अलग होते हैं। स्ट्रक्चर अलग कैसे होते हैं, उनकी अरेंजमेंट की वजह से होता है। जो हमारे पास जो एटम है और ग्रुप ऑफ एटम्स है वो जो है अरेंजमेंट उनकी अलग-अलग जगह पर रहती है, जिसकी वजह से उनमें डिफरेंस क्रिएट हो जाता है। तो इसको आपने नोट कर लिया होगा structural isomers किसको कहते हैं। तो अब हम इसमें टाइप देख लेते हैं। जो हमारे पास structural isomers है उसमें हमारे पास फाइव टाइप्स आ जाते हैं। तो आप नोट करेंगे structural isomers, आप नोट कर लीजिए structural isomers have five types. इसके हमारे पास जो है पांच टाइप आ जाएंगे और इन टाइप्स को हम एक एक करके डिस्कस करेंगे और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी इंटरेस्टिंग भी है, है ना। तो हमारे पास पांच टाइप इसमें आ जाएंगे। कौन कौन से टाइप हमारे पास आएंगे? तो फर्स्ट इसमें हमारे पास आ जाता है chain isomers. फर्स्ट हमारे पास आ जाता है chain isomers, chain isomers. Second हमारे पास आ जाता है position isomers, position isomers. Third हमारे पास आ जाता है functional group isomers, functional group isomers. इसको आप कंप्लीट कर लीजिएगा। फोर्थ पर हमारे पास आ जाते हैं टाउटोमेरिज्म, टाउटोमेरिज्म। और फिफ्थ में हमारे पास आ जाते हैं मेटामेरिज्म, मेटामेरिज्म।
सॉरी इसको आप टाउटोमर्स कर लीजिएगा यहाँ पर, टाउटोमर्स और मेटामर्स, है ना, टाउटोमर्स और मेटामेरिज्म, क्योंकि टॉटोमेरिज्म ये टाइप नहीं है, ये फिनोमिनन है जो टाउटोमर्स के द्वारा शो किया जाता है, उसको हम टाउटोमेरिज्म कह देते हैं। तो हमारे पास ये देखिए पांच हमारे पास टाइप हो गए, पांच टाइप हमारे पास हो गए structural isomers के। structural isomers के पांच टाइप है, इसका मतलब क्या है, ये जो पांचों के पांचों टाइप हमारे पास आ जाएंगे, इनमें जो केमिकल कंपाउंड्स हमारे पास दिए होंगे उनका हमारे पास जो स्ट्रक्चरल फार्मूला, जो हमारे पास मॉलिक्यूलर फार्मूला है उनका सेम होगा, लेकिन उनके अंदर जो हमारे पास जो एंटिटीज़ दी है, मतलब जिनसे मिलके जो कंपाउंड, अ, जो बना होगा वो सेम है। जैसे कि मैंने आपको कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का एग्जाम्पल दिया, दो कंपाउंड ऐसे हैं जिनके अंदर जो है हमारे पास same number of carbon, hydrogen, oxygen होगा, लेकिन उनकी अरेंजमेंट कुछ इस तरह से होगी कि वो जो कंपाउंड होंगे दो हमारे पास, उनकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टी जो है बिल्कुल जो है अलग-अलग हो जाएगी, है ना। तो यहाँ पर हम ये तो हमने टाइप देख लिए, अब हम एक एक करके इनको जो है डिस्कस करेंगे। chain isomers क्या होते हैं, position isomers क्या होते हैं, functional group isomers क्या होते हैं, टाउटोमेर, टाउटोमर्स क्या होते हैं और मेटामर। इसको आप ठीक कर लीजिएगा, मैंने आपको कहा टाउटोमेरिज्म और मेटामेरिज्म ये फिनोमिनन है, ये टाइप नहीं है, है ना। तो टाउटोमर्स और मेटामर्स आपने यहाँ पर लिखना है। अब हम एक एक करके डिस्कस करेंगे इनको, what are chain isomers, उसके बाद हम एक एक करके उनको देखेंगे। सो, पहले हम आ जाते हैं chain isomers के ऊपर कि chain isomers क्या हो गए। अब देखिए नाम से ही पता लग रहा है chain isomers, अब आप इसको बेटर तरीके से समझ पाएंगे what are chain isomers. इसको स्केलेटन जो है आइसोमर भी किया जाता है, लेकिन आप इसको chain isomer हम लिख सकते हैं, chain isomers. इससे पहले कि मैं आपको इसको एक्सप्लेन करूं, आप इसकी डेफिनेशन पहले लिख लीजिए। What are chain isomers? The isomer, the compounds, the compounds having, the compounds having same molecular formula, same molecular formula, same molecular formula, but different, but different arrangement of, but different arrangement of carbon chain, carbon chain in compound, carbon chain in compound is known as, is known, R कर दीजिए क्योंकि ऊपर कंपाउंड्स लिखा है, are known as chain isomers, are known as chain isomers. तो यहाँ पर देखिए नाम से ही पता लग रहा है chain isomers. अब यहाँ पर जितने भी आइसोमर हमारे पास है उनका केमिकल फार्मूला तो सेम है, है ना। डिफरेंस यहाँ पर देखो कैसे आ रहा है, chain isomers. अब जो मैंने देखा कि chain isomer किसका टाइप है, structural isomer, और वहां पर मैंने आपको बताया था structural isomer में कि वहां पर केमिकल फार्मूला सेम है, डिफरेंस कहां पर आ रहा है, डिफरेंस आ रहा है जो एटम है हमारे पास या ग्रुप ऑफ एटम है हमारे पास, उनकी अरेंजमेंट के में जो है डिफरेंस आ रहा था। तो यहाँ पर देखो फर्स्ट हमारे पास है chain isomer. तो chain isomer हमारे पास ऐसे आइसोमर होते हैं, इसमें क्या होगा, जो हमारे पास कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स है, मतलब जो हमारे पास जैसे कार्बन, हाइड्रोजन या ऑक्सीजन दिया हुआ है, ठीक है। तो chain isomer में क्या होगा, chain isomer में जो है चेन से जो है डिफरेंस आ जाएगा, मतलब चेन कैसी है उससे डिफरेंस आ जाएगा। सिंपल स्ट्रेन है, सिंपल हमारे पास चेन है, ब्रांच्ड चेन है, कैसी चेन हमारे पास है उससे जो है ये डिटर्मिन होता है। एक बात आपने याद रखना है, इससे पहले कि हम chain isomer पर आए, आपने याद रखना है कि जो फर्स्ट थ्री हमारे पास एल्केन होते हैं, फर्स्ट थ्री एल्केन मतलब मीथेन हो गया हमारे पास, इथेन हो गया हमारे पास और प्रोपेन हो गया हमारे पास, वो किसी भी तरह का isomerism शो नहीं करते हैं। आपने फिर से नोट कर लीजिए, फिर से जो हमारे पास आ, मीथेन है, प्रोपेन है, मीथेन है, इथेन है, मीथेन, इथेन और प्रोपेन, ये तीनों के तीनों जो है मेटामेरिज्म जो हमारे पास isomerism है उसको शो नहीं करते हैं, है ना। तो यहाँ पर इस, इस तरह से आप इसको नोट कर सकते हो, C H four, C H three, C H three, C H two, C H three, C H two, C H, C H three, इस तरह से आप कर सकते हैं। Don't show, इसको नोट कर लीजिए, don't show, don't show isomerism, don't show isomerism, मतलब जो फर्स्ट थ्री हमारे पास आते हैं ये किसी भी तरह का जो है हमारे पास आइसोमर, isomerism को शो नहीं कर सकते हैं। जो हमारे पास मीथेन, इथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन से हमारे पास जो है isomerism का जो ये कॉन्सेप्ट है वो स्टार्ट हो जाता है, है ना। तो यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं सबसे पहले, अब इसको मैं अब इरेज कर लेता हूँ। अब हम एग्जाम्पल देखेंगे chain isomerism का। यहाँ पर हमने ये तो देख लिया कि जो हमारे पास chain isomers, isomers होते हैं वो कुछ ऐसे isomers होते हैं हमारे पास जिनमें सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है, लेकिन उनके जो चेन होता है उसमें डिफरेंस होती है। कुछ जैसे दो कंपाउंड है हमारे पास जिसमें एक जो है सिंपल चेन होगी, दूसरे में ब्रांचेस हो सकती है, और ब्रांचेस में भी आगे जाके जो है डिफरेंस हमारे पास आ जाते हैं। अभी हम एग्जाम्पल देखेंगे तो आप इसको समझ जाएंगे। तो फर्स्ट हम देख सकते हैं, मैंने आपको कहा कि मीथेन, इथेन और प्रोपेन किसी भी तरह का जो है isomerism को शो नहीं करते। तो isomerism का जो हमारे पास फर्स्ट एग्जांपल आ जाता है वो हमारे पास आ जाता है ब्यूटेन से, है ना। जैसे हम यहाँ पर देख सकते हैं सी एच थ्री, पहले हम ब्यूटेन को लिख लेते हैं यहाँ पर, पहले ब्यूटेन को लिख लेते हैं C H three, C H two, C H two and C H three, है ना। अब इसमें हम देखेंगे कि इसके कितने isomers जो है बन सकते हैं। ये हमारे पास आ गया ब्यूटेन, ये हमारे पास है ब्यूटेन, है ना। अब इसमें हम देखते हैं, इसमें हमारे पास दो isomers आते हैं। इसके कितने isomers बनते हैं, इसके टू isomers बनते हैं। कैसे बनते हैं वो हम यहाँ पर देखेंगे। अब यहाँ पर देखो मैंने आपको क्या कहा था, chain isomer क्या है, इनमें केमिकल फार्मूला सेम होगा लेकिन जो इसका स्ट्रक्चर है वो डिफरेंट डिफरेंट होंगे। अब यहाँ पर देखो स्ट्रक्चर भी डिफरेंट कैसे होंगे, स्ट्रक्चर डिफरेंट होंगे इस चेन की वजह से, है ना। कुछ कंपाउंड हमारे पास ऐसे होंगे जिनमें सिंपल चेन बनेगी, कुछ कंपाउंड ऐसे होंगे जिनमें ब्रांचेज आएंगी और बाद में जो है ब्रांचेज कैसे कैसे बनेंगी वो भी जो है अलग-अलग हो जाएंगी। यहाँ पर आप देखोगे, अब यहाँ पर देखो इसमें जो है दो टाइप के जो है हमारे पास isomers है। एक तो ये सिंपल आइसोमर है, मतलब जैसे एक तो इसका स्ट्रक्चर जैसा है वैसा का वैसा है भाई, एक तो यही इसका एक आइसोमर है, यही इसका आइसोमर है, और जो दूसरा आइसोमर इसका बनेगा, अब हो सकता है कि ये जो है ब्रांच, ब्रांच में लग जाए यहाँ पर इस तरह से सी एच थ्री, इसको मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूँ C H three, C H two, C H three and, uh, इसको मैं नीचे ले जाता हूँ, इसको, इसको नी-, नीचे ले जाते हैं हम यहाँ पर, इसको आपने ठीक करना है, यहाँ पर सी एच है क्योंकि कार्बन हमेशा फोर बॉन्ड बनाता है, तो यहाँ पर आपने लिख लेना है सी एच थ्री, ठीक है। अब इन दोनों को आप देखिए, इसको और इसको अगर हम देखें, इन दोनों को अगर हम देखें तो आप देख सकते हो कि इनका जो केमिकल फार्मूला है, इनके अंदर कितने कार्बन है, कितने हाइड्रोजन है, वो सेम है। दोनों के अंदर अगर आप काउंट करोगे तो सेम नंबर ऑफ कार्बन और सेम नंबर ऑफ हाइड्रोजन दोनों के अंदर है, लेकिन फिर भी यहाँ पर देखिए डिफरेंस क्रिएट हो गया। डिफरेंस क्रिएट कैसे हुआ? डिफरेंस क्रिएट हुआ इस चेन की वजह से। इसमें स्ट्रेट चेन बन रही है जिसमें जबकि इसमें जो है परे यहाँ पर अगर आप देखा जाए इसमें ब्रांच बन रही है, ठीक है। तो इसलिए इनको कौन सा आइसोमर हम कहते हैं, इसलिए इनको हम कहते हैं chain isomer, क्योंकि यहाँ पर डिफरेंस किसकी वजह से क्रिएट हुआ, यहाँ पर डिफरेंस हुआ चेन की फॉर्म की वजह से, है ना। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं ब्यूटेन में यहाँ पर हमारे पास दो आइसोमर बन गए। तो आपने ये नोट करना है, butane has two isomers, butane has two isomers, है ना, ब्यूटेन हैज टू isomers. इसमें जो है हमारे पास दो आइसोमर जो है बन जाते हैं, एक ये बनेगा हमारे पास और दूसरा हमारे पास ये वाला आइसोमर जो है बन जाएगा। इसको हम थ्री मिथाइल प्रोपेन भी कह सकते हैं, इसको हम थ्री मिथाइल जो है प्रोपेन भी, अ, कह सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं, ये हमारे पास जो है structural isomer हो गया, फर्स्ट, अ, फर्स्ट पहले ही हो गया हमारे पास मीथेन, इथेन, प्रोपेन, किसी भी तरह का isomerism शो नहीं करेगा। ब्यूटेन, ब्यूटेन isomerism शो करता है। कितने आइसोमर बनेंगे? दो आइसोमर बनेंगे, यहाँ पर हमने देख लिया, ठीक है। अब ब्यूटेन से आगे हम चलते हैं, ब्यूटेन से आगे वाला कंपाउंड हम लेते हैं। ब्यूटेन से आगे कौन आएगा? ब्यूटेन से आगे कौन सा कंपाउंड हमारे पास आता है?
पेंटेन, इसके बाद हमारे पास कौन सा आएगा, पेंटेन। हम जैसे देखिए फर्स्ट कौन आया, मीथेन, उसके बाद मीथेन प्रोपेन, है ना, मीथेन इथेन प्रोपेन ब्यूटेन, और नेक्स्ट हमारे पास आया पेंटेन। अब पहले C H three, C H two, C H two, C H two and C H three, ये हमारे पास इस तरह से आया। ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास पेंटेन है। अब इसमें हम चेक करेंगे कि इसमें जो है कितने जो है हमारे पास आइसोमर बन सकते हैं। ये बन गया हमारे पास पेंटेन। पेंटेन में आप यहाँ पर देखेंगे हम किस तरह से कितने इसमें आइसोमर बनते हैं। मीथेन, इथेन, प्रोपेन किसी भी तरह का isomerism शो नहीं करते हैं, है ना। जो हमारे पास मीथेन, इथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन आए, ब्यूटेन में दो आइसोमर बने। जो पेंटेन हमारे पास आता है, अब यहाँ पर आपने याद रखना है जब हम पेंटेन के ऊपर पहुंच जाते हैं तो यहाँ पर हम डबल ब्रांचेज कर सकते हैं। डबल ब्रांचेज कैसे, अब यहाँ पर जब हम आपको, जब मैं यहाँ पर ड्रॉ करूँगा तो आप यहाँ पर इसको समझ पाओगे। तो यहाँ पर देखिए, अब इसमें देखेंगे हम कि कितने आइसोमर इसके बन सकते हैं। तो यहाँ देखेंगे ब्रांचेज बन सकती है इसकी C H three, C H two, C H two, C H three, one two three, इस तरह से यहाँ पर हमारे पास बन गया सी एच, सी एच थ्री। पहला आइसोमर इसका ये वाला हो गया, पहला आइसोमर इसका ये वाला है, है ना, ये हो गया इसका। सेकंड हम देख सकते हैं दूसरी कंडीशन क्या है, दूसरी किस फॉर्म में हो सकता है ये, दूसरा ये वाला सी एच थ्री यहाँ भी हो सकता है, ठीक है, इसको हम ऐसे ही ड्रॉ कर सकते हैं, C H three, C H, C H three, यहाँ पर अगर देखा जाए तो सी एच टू, नेक्स्ट अगर देखा जाए तो C H, C H, C H two and C H three, ये दो तीन पॉसिबिलिटीज़ हमारे पास यहाँ पर बन जाती है। नेक्स्ट हम देखते हैं, अब यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर ये दोनों आपको अलग-अलग दिख रहे हैं लेकिन ये अलग-अलग नहीं है, है ना। यहाँ पर हम इसको जो है एक ही कंसीडर करेंगे। क्यों एक ही कंसीडर करेंगे वो थोड़ी देर में बाद में आपको बताऊंगा, ठीक है। तीसरी पॉसिबिलिटी क्या है इसमें, थर्ड पॉसिबिलिटी इसमें क्या है, थर्ड पॉसिबिलिटी इसमें ये वाली है, C H three, C, C H three, C H three and C H three, इतना हमारे पास बन गया। ये देखिएगा, फर्स्ट ये बन गया, ये वाला बन गया, ये वाला बन गया, एंड नेक्स्ट हमारे पास कौन सा है, एक हमारे पास है जो हमारे पास सिंपल वाला ये वाला था, जो हमारे पास सिंपल ये पेंटेन है। अब इसमें आप काउंट कीजिए कि कितने आइसोमर है। अब मैंने आपको कहा कि ये दोनों डिफरेंट डिफरेंट दिख रहे हैं लेकिन ये एक ही चीज़ है, है ना। तो आप इसमें काउंट कीजिए कि इसमें कितने आइसोमर है, कितने आइसोमर इसमें बने।
सो यहाँ पर देखिएगा इसमें फर्स्ट आइसोमर तो इसका यही है, मतलब इसका जो फर्स्ट हमारे पास जो स्ट्रक्चर दिया था एक आइसोमर तो इसका वही है, ठीक है। दूसरा कौन सा है, दूसरा इसमें यह हुआ ब्रांचेज बन सकती है, है ना। ब्रांचेज कैसे बन सकती है, अब यहां पर देखिए मैंने आपको कहा था या तो ब्रांच यहां पर लग सकती है या तो ब्रांच यहां पर लग सकती है, इन दोनों दो कंडीशन में से कहीं पर एक जगह हमारे पास जो है ब्रांचेज लगेगी, ठीक है। तो यहां पर देखो दो कंडीशन हमारे पास लगी, या तो ब्रांच यहां पर लगी या तो ब्रांच यहां पर लगी, ठीक है। यहां पर हमें अलग अलग जगह पर सी एच थ्री दिख रहे हैं कि अलग अलग जगह पर लगी है, लेकिन एक्चुअल में ये एक ही जगह पर लगे हुए हैं, ठीक है। अभी जब हमने नॉमेनक्लेचर किया था, नॉमेनक्लेचर में हमने देखा कि इस तरह के जो सब्स्टिट्यूएंट ग्रुप हमारे पास लगे होते हैं, कुछ ग्रुप हमारे पास फंक्शनल ग्रुप होते हैं, कुछ ग्रुप ऐसे होते हैं जिनको हम फंक्शनल ग्रुप कंसीडर नहीं कहते करते हैं, ठीक है, उनको हम सब्स्टिट्यूएंट ग्रुप मानते हैं। अब यहाँ पर देखिए सब्स्टिट्यूएंट ग्रुप कौन सा है, ये सब्स्टिट्यूएंट ग्रुप है, ठीक है, सब्स्टिट्यूएंट ग्रुप है। अब यहाँ पर देखो ये सब्स्टिट्यूएंट ग्रुप अगर यहाँ पर लगा हुआ है तो नंबरिंग कहाँ से होगी, नंबरिंग वहां से होती है जहां पर सिरा जो है नज़दीक होता है, मतलब जो एंड जो है वो नज़दीक होता है। अब देखो एंड नज़दीक कहाँ है, यहाँ से एंड नज़दीक है तो इसको हम देंगे नंबर वन, इसको हम देंगे नंबर टू, ठीक है। जहां पर सब्स्टिट्यूएंट लगा है वहां से नज़दीक वाली साइड हम देखेंगे वन टू, सेकंड पोजीशन पर मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है। इसमें आप काउंट, इसमें, इसमें देखो यहां पर, इस वाले में देखो यहां पर क्या है, इस केस में, इस केस में क्या है, मिथाइल ग्रुप यहां पर लगा है, मतलब सब्स्टिट्यूएंट ग्रुप यहां पर लगा हुआ है, तो नंबरिंग कहां से करेंगे, नजदीक वाले एंड से। नजदीक वाला एंड कौन सा है, ये वाला एंड है, इसको नंबर वन, इसको नंबर टू। आप चाहे यहां पर इसको सी एच थ्री को लगाओ, आप चाहे यहां पर लगाओ, ये रहेगा तो नंबर टू के ऊपर ही, ये नंबर टू पोजीशन के ऊपर ही रहोगे, चाहे इस साइड से लगा लो चाहे इस साइड से लगा लो, ठीक है। तो इसलिए हम इसको एक ही कंसीडर करते हैं, ये एक ही आइसोमर है, ठीक है, इसको हम एक ही कंसीडर करते हैं। और तीसरा हमारे पास आ गया डबल ब्रांचेस, जहां पर हमारे पास बन जाती है। यहां पर देखिए हमारे पास डबल ब्रांचेस बन गई, ये अलग है, इसको हम अलग मानेंगे, ठीक है। तो तीन आइसोमर बन गए पेंटेन के, हमारे पास कितने आइसोमर बन गए, तीन आइसोमर बन गए। फर्स्ट हमारे पास जो सिंपल हमारे पास दिया था सिंपल चेन, दूसरा हमने देखा कि एक ब्रांच लग गई, ठीक है, या तो इस साइड से लगेगी या तो इस साइड से लगेगी, ये, ये दूसरा आइसोमर था हमारे पास। और ये जो हमारे पास आया जिसमें डबल ब्रांचेस हमारे पास लगी, इसमें ये हमारे पास आ गया थर्ड आइसोमर, है ना, ये तीन आइसोमर हमारे पास आ गया। तो हमने देखा कि पेंटेन के अंदर कितने आइसोमर बनेंगे हमारे पास, पेंटेन के अंदर हमारे पास जो है तीन आइसोमर बनेंगे, ठीक है। फोर आइसोमर हम नहीं कहेंगे, क्यों नहीं कहेंगे, मैंने आपको यहां पर बता दिया। आप चाहे लेफ्ट से आओ चाहे राइट से आओ, ये सेकंड पोजीशन के ऊपर आ रहा है, ठीक है, इसलिए इसको एक ही कंसीडर करेंगे हम। ये हमने देख लिया chain isomer. यहाँ पर हमने ये जो chain isomer देखा, इसमें देखा कि जो डिफरेंस, जो हमारे पास केमिकल फार्मूला था वो सेम था, लेकिन डिफरेंस किसकी वजह से आ रहा है, डिफरेंस आ रहा था हमारा इस चेन की वजह से कि चेन कैसी है, ठीक है। तो हमने देख लिया कि ये chain isomer क्या होते हैं। अब दूसरा हम देख लेते हैं, सेकंड जो हमारे पास टाइप आता है, सेकंड टाइप, सेकंड टाइप हम देखते हैं कि सेकंड टाइप हमारे पास कौन सा आता है। वन सेकेंड, सेकंड हमारे पास है, हेडिंग दे दीजिए आप, सेकंड आइसोमर जो हमारे पास आ जाता है वो हमारे पास आ जाता है position isomers. Position isomers, position isomers. देखिए गाइस, आधा से ज़्यादा जो हमारे पास हमारी जो प्रॉब्लम होती है वो तो जो हेडिंग है वो ही सॉल्व कर लेती है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो हमारे पास क्या है, position isomer. फर्स्ट हमारे पास क्या था, chain isomer था, उसमें डिफरेंस आ रहा था किसकी वजह से, चेन की अरेंजमेंट की वजह से, चेन कैसी है उसकी वजह से डिफरेंस आ रहा था। यहाँ पर हमारे पास आ गया सेकंड है हमारे पास position isomer. इसमें जो डिफरेंस आएगा, इसमें जो कंपाउंड होंगे हमारे पास, जो हमारे पास कंपाउंड्स होंगे उनका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला तो सेम होगा, मतलब, मतलब, मतलब उनका मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होगा, लेकिन वो डिफरेंस होंगे किसकी वजह से, वो डिफरेंस होंगे कहीं ना कहीं पर पोजीशन की वजह से, है ना। पोजीशन की वजह से मतलब क्या, मान लीजिए कोई फंक्शनल ग्रुप है, सेम फंक्शनल ग्रुप लगा हुआ है, दोनों के अंदर एल्कोहलिक ग्रुप लगा है, ठीक है, लेकिन वो एल्कोहलिक ग्रुप कहाँ लगा हुआ है, ठीक है, ये डिफरेंस हो सकता है। जैसे मान लीजिए हमारे पास डबल बॉन्ड दिया है, हमारे पास ट्रिपल बॉन्ड दिया हुआ है, ठीक है, दो कंपाउंड ऐसे हैं जिसमें दोनों के अंदर डबल बॉन्ड है, लेकिन उस डबल बॉन्ड के पोजीशन में डिफरेंस है, डबल बॉन्ड कहां पर लगा हुआ है, ठीक है, ऐसे isomers को हम क्या कहते हैं, position isomers. मतलब इनमें केमिकल फार्मूला कैसा होगा, केमिकल फार्मूला इनका सेम होगा, लेकिन ये डिफरेंट होंगे। ये डिफरेंट होंगे किसकी वजह से, जो फंक्शनल ग्रुप है या जो हमारे पास किसी भी तरह का डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड दिया है या कोई सब्स्टिट्यूएंट ग्रुप हमारे पास दिया है, वो कहां पर लगा हुआ है, इसके आधार पर वो जो है दूसरे वाले कंपाउंड से अलग होगा, ठीक है। तो इसमें हम जो है पहले इसकी डेफिनेशन लिख लेते हैं, position isomers हमारे पास क्या होते हैं, इसको पहले इसकी डेफिनेशन लिख, लिख लेते हैं। So write down the compounds, the compounds having same molecular formula, having same molecular formula, having same molecular formula, but having same molecular formula, but, but differ in, but differ in position of, but differ in position of functional group, functional group, functional group, comma, carbon carbon multiple bonds, carbon carbon multiple bonds और substituent groups, Substituent groups are known as, are known as, are known as position isomers, are known as position isomers. तो यहाँ पर देखिए position isomers क्या है। सो position isomers हमारे पास कुछ ऐसे isomers होते हैं जिनमें क्या होगा हमारे पास, जिनमें केमिकल फार्मूला उनका सेम होगा, लेकिन वो डिफर होंगे किसकी वजह से, जो पोजीशन होगी। पोजीशन किसकी, कार्बन कार्बन मल्टीपल बॉन्ड हो सकता है, कोई हमारे पास सब्स्टिट्यूएंट ग्रुप हो सकता है, या हमारे पास फंक्शनल ग्रुप हो सकता है, है ना। सो अभी यहाँ पर एग्जाम्पल देखेंगे तो आपको जो है क्लियर हो जाएगा यहाँ पर। तो position isomers के हम एग्जाम्पल देख लेते हैं, इसके हम एग्जाम्पल देखते हैं अभी। फर्स्ट एग्जाम्पल हम इसका देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे ये हम देख लेते हैं फर्स्ट मिथ इथ प्रोप, ये प्रोपेनॉल है, जैसा कि आप देख पा रहे होगे ये प्रोपेनॉल है, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि इसके दो आइसोमर बनेंगे, कैसे बनेंगे यहाँ पर हम देख सकते हैं C H three C H two O H C H two. तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कितने इसके आइसोमर बने। तो इसके यहाँ पर हमें दिख रहा है कि इसके दो आइसोमर बन सकते हैं। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं। अब इन दोनों को अगर देखा जाए तो इनका केमिकल फार्मूला सेम है। अगर इनके अंदर आप कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को अगर काउंट करोगे तो सेम नंबर आएगा। लेकिन यहाँ पर देखिए डिफरेंस कहाँ पर आ रहा है, डिफरेंस आ रहा है अरेंजमेंट की वजह से। मतलब जो एटम है या ग्रुप ऑफ एटम्स है वो किस किस तरह से अरेंज है, ठीक है। यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट तरीके से ये अरेंज है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो है हम इसमें डिफरेंस देख पा रहे हैं। तो यहाँ पर आप देखते हैं ये फर्स्ट और सेकंड है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो केमिकल फार्मूला सेम है, डिफरेंस आया। डिफरेंस किसकी वजह से आया, डिफरेंस आया यहाँ पर ये हमारे पास लगा हुआ है फंक्शनल ग्रुप, है ना। ये हमारे पास क्या है, फंक्शनल ग्रुप। फंक्शनल ग्रुप अलग अलग जगह पर आया हुआ लगा हुआ है, जिसकी वजह से यहाँ पर डिफरेंस क्रिएट हुआ। तो ऐसे जो आइसोमर हमारे पास आ, होते हैं जिनमें यहाँ पर देखिए डिफरेंस क्रिएट हुआ किसकी वजह से, पोजीशन की वजह से। फंक्शनल ग्रुप कहाँ पर लगा है, सेम फंक्शनल ग्रुप लगा हुआ है, लेकिन फिर भी ये अलग अलग है। क्यों अलग अलग है, क्योंकि किस पोजीशन के ऊपर फंक्शनल ग्रुप लगा हुआ है ये इसमें ये अलग अलग है दोनों में, ठीक है। तो ये दोनों क्या है, ये दोनों जो है हमारे पास position isomers है। ये दोनों क्या है, ये दोनों हमारे पास position isomers है, ठीक है। ये तो हो गया हमारे पास फंक्शनल ग्रुप वाला। यहाँ पर हम डबल बॉन्ड वाला भी एक केस देख सकते हैं, डबल बॉन्ड वाला केस भी हम देख सकते हैं।
C H three C H double bond C H and C H three, ये हमारे पास फर्स्ट हो गया, इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं, ठीक है। दूसरा अगर देखा जाए, इसी को मैं अलग तरीके से भी लिख सकता हूँ। कैसे लिख सकता हूँ, C H double bond C H, एक बॉन्ड हमारे पास आ गया one two three four C H, एक बॉन्ड हमारे पास आ गया सी एच थ्री, ठीक है। यहाँ पर हमने यहाँ पर लगाया था इसको, यहाँ पर यहाँ पर करना है। अब देखिए इसको कार्बन के साथ कितने हाइड्रोजन लगाने हैं, इसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ। आपको कार्बन के साथ जो है फोर बॉन्ड को कंप्लीट करना है। यहाँ पर देखिए इसके पास कितने हो गए, टू यहाँ पर हो गए इस कार्बन के बाद, दो कार्बन, दो इसने यहाँ पर बनाए हैं, तीन है यहाँ पर एक और लगाना पड़ेगा। दो हाइड्रोजन के इस कार्बन के साथ हो गए, दो ये वाला हो गया, फोर कंप्लीट हो गए इसके। इसके काउंट करते हैं, वन यहाँ पर है, दो यहाँ पर है, दो तीन और ये फोर्थ हो गया, ठीक है। यहाँ पर सी एच टू है, यहाँ पर मुझे टू लगाना पड़ेगा क्योंकि कार्बन के साथ, कार्बन के साथ कितने हाइड्रोजन लगाने हैं वो आपको ये देखना है कि उस कार्बन के साथ जो है उस कार्बन के फोर बॉन्ड कंप्लीट हो रहे हैं या नहीं हो रहे। उस कार्बन के आपको फोर बॉन्ड कंप्लीट करना ही है क्योंकि कार्बन जो है फोर बॉन्ड्स बनाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं ये वाला जो हमारे पास केस है ये भी एक position isomer, ये दोनों भी position isomers है, है ना, ये दोनों भी position isomers है। क्यों ये position isomers है, इससे पहले वाला जो एग्जांपल हमने देखा वहां पर हम देख रहे थे डिफरेंस किसकी वजह से क्रिएट हो रहा था। डिफरेंस क्रिएट हो रहा था हमारे पास फंक्शनल ग्रुप की पोजीशन के कारण। यहाँ पर हमारे पास डिफरेंस किसकी वजह से क्रिएट हो रहा है, यहाँ पर हमारे पास डिफरेंस क्रिएट हो रहा है डबल बॉन्ड की वजह से। डबल बॉन्ड की पोजीशन देखिए यहाँ पर कैसे है। अब इन दोनों की अगर हम नंबरिंग करते हैं तो नंबरिंग किस तरह से होगी, यहाँ पर देखिए वन टू थ्री फोर, ठीक है, इस तरह से। तो इसका नाम क्या हो गया, इस वाले का नाम आ, हम देखते क्या है, मिथ इथ प्रोप बुट, है ना। इसका नाम क्या है, बुट। छोटी पोजीशन का नंबर हम देखते हैं बुट वन इन, ये बुट वन इन है, ठीक है। फर्स्ट वाले के ऊपर अगर हम जाए तो इस केस में क्या है, इस केस में नंबरिंग यहाँ भी वन हो सकता है, यहाँ भी वन हो सकता है, ये आपकी मर्जी है, है ना। यहाँ पर वन आ जाएगा, यहाँ पर टू आ जाएगा, यहाँ पर थ्री आ जाएगा, यहाँ पर फोर आ जाएगा। इसका अगर नाम लिखे हम तो इसका नाम क्या हो जाएगा, बुट टू इन, ठीक है। अब ये दोनों देखिए, इन दोनों के अंदर आप अगर आप कार्बन और हाइड्रोजन को काउंट करेंगे तो सेम नंबर ऑफ कार्बन और हाइड्रोजन है, लेकिन डिफरेंस की किसकी वजह से आ रहा है, डिफरेंस आ रहा है जो हमारे पास डबल बॉन्ड है उसकी पोजीशन की वजह से। दोनों के अंदर कार्बन हाइड्रोजन सेम है, दोनों के अंदर एक ही डबल बॉन्ड लगा हुआ है, लेकिन अंतर कहाँ पर है, अंतर है कि कहाँ पर लगा हुआ है। डबल बॉन्ड तो लगा है दोनों में, लेकिन कहाँ पर लगा हुआ है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर देख, क्योंकि ये पोजीशन की वजह से अलग अलग है दोनों, इसलिए इनको हम क्या कहेंगे, इनको हम position isomers कहते हैं, है ना। तो ये सेकंड भी हमारा कंप्लीट हो गया। थर्ड हमारे पास आ जाता है functional group isomers. थर्ड जो हमारे पास आ जाता है functional group isomers. तो आप हेडिंग देंगे functional group isomers.
Functional group, functional group isomers, functional group isomers. तो हम इसमें लिखेंगे what are functional group isomers, इसको आप मेरे साथ कंप्लीट करेंगे। The compounds, the compounds having same molecular formula, same molecular formula but having, but having different, but having different functional groups, what having different functional groups. तो ये functional group isomers हमारे पास क्या है? functional group isomers हमारे पास कुछ ऐसे isomers होते हैं जिनमें जो केमिकल फार्मूला होता है सेम होता है, मतलब, मतलब मगर ये अलग-अलग होते हैं किसकी वजह से? फंक्शनल ग्रुप की वजह से। अब जैसे देखिए कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का ही अगर हम एग्जाम्पल ले, मान लीजिए दो कंपाउंड हमारे पास ऐसे हैं जिनके अंदर कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन सेम है, है ना, लेकिन फिर भी वो अलग-अलग होंगे। क्यों अलग-अलग होंगे? फंक्शनल ग्रुप की वजह से। अब देखिए जैसे ओ है, ओ मान लीजिए हाइड्रोकार्बन की चेन के अंदर ओ लगा हुआ है, ऑक्सीजन का एटम लगा हुआ है, तो ऑक्सीजन का एटम तो लगा है उसमें, लेकिन वो एल्डिहाइडिक होगा, कीटोनिक होगा, एल्कोहलिक होगा, किस तरह का फंक्शनल ग्रुप वो बनाता है वो उसके अरेंजमेंट के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कहाँ पर लगा हुआ है, है ना। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि functional group isomers, यहाँ पर आपको सिंपली इतना याद रखना है कि वो वाले कंपाउंड्स जिनका मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होगा, मतलब म-, मगर उनके फंक्शनल ग्रुप जो है अलग-अलग होंगे, उनको हम क्या कहते हैं? Functional group isomers. अब हम एग्जाम्पल देखेंगे एक दो, उसके बाद आपको जो है ये क्लियर हो जाएगा। तो हम आ जाते हैं, ये आपने डेफिनेशन लिख ली होगी इसकी। अब इसके एग्जाम्पल हम एक दो लिखते, देख लेते हैं। फर्स्ट आप हेडिंग देंगे, फर्स्ट हेडिंग आप देंगे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कीजिएगा। Alcohols and ethers, alcohols, alcohols and alcohols and alcohols and ethers, है ना, alcohols and ether. For first example हम देखते हैं C H two C H two O H, C यहाँ पर आपने थ्री कर देना है। जैसा कि मैंने आपको कहा कि कार्बन के साथ कितने हाइड्रोजन लगाने हैं वो आपने कैसे पता लगाना है, वो आपने देखना है कि कार्बन कितने बॉन्ड बना रहा है। कार्बन के, कार्बन को आपने हमेशा जो है फोर बॉन्ड ही उसके लगाने हैं, ठीक है। आपको पता होगा कि कार्बन हमेशा चार बॉन्ड ही बनाता है। तो यहाँ पर देखो इसको दो, दो तरीके से मैं इसको लिख सकता हूँ, C H three, C H three O, C H three.
तो ये देखिए, ये ईथर है एक, ठीक है, ये ईथर है और ये अल्कोहल, ये यहाँ पर अल्कोहलिक ग्रुप है, ये यहाँ पर ईथर लग गया है, ठीक है। ये कौन सा है हमारे पास, इन दोनों के अंदर अगर आप देखो, इन दोनों केमिकल कंपाउंड्स के अगर आप देखो, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन सेम लगे हुए हैं उनके अंदर। काउंट अगर करोगे तो सेम नंबर ऑफ एटम आपको मिलेंगे, लेकिन डिफरेंस किसकी वजह से क्रिएट हुआ? डिफरेंस यहाँ पर क्रिएट हुआ फंक्शनल ग्रुप की वजह से। दोनों के अंदर जो है अलग अलग फंक्शनल ग्रुप है, एक जो है इथर है, एक हमारे पास अल्कोहल है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये इथर है, यहाँ पर ये हमारे पास अल्कोहल है, ठीक है। तो इस तरह से जो हमारे पास फंक्शनल ग्रुप की वजह से अगर हमारे पास isomerism क्रिएट हो जाता है, ठीक है, तो ऐसे जो हमारे पास कंपाउंड होते हैं उनको हम क्या कहते हैं, उनको हम कहते हैं functional group isomers. और जो फिनोमिनन होता है उसको हम क्या कहते हैं, functional group isomerism, है ना। इसको हम क्या कहेंगे, functional group isomer. ये आपने, इसको आप नाम इसका लिख सकते हो मिथ इथ। तो ये हमारे पास इथेनॉल हो गया, ये हमारे पास इथेनॉल हो गया, और ये हमारे पास क्या है, मिथॉक्सी मीथेन, मिथॉक्सी मीथेन, है ना। यहाँ पर मिथॉक्सी ग्रुप इसके साथ लगा है मीथेन के साथ, तो ये मिथॉक्सी मीथेन हो गया। सो ये हमारे पास फर्स्ट आ गया। अब यहाँ पर देखो जो ये functional group isomer है ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये आपको नोट करते जाना है, ठीक है। ये फर्स्ट हो गया, अल्कोहल और ईथर जो है ये दोनों जो है isomerism शो करते हैं। दूसरा हम देखते हैं, दूसरा इसी के अंदर है, इसी के अंदर है functional group isomers के अंदर। सेकंड आप देंगे इसके अंदर, सेकंड हेडिंग इसमें आप दे दीजिए aldehydes and ketones, aldehydes and ketones. Second heading हम देंगे aldehydes and ketones, aldehydes and ketones. अब देखिए गाइस, अब यहाँ पर रटने की कोई बात नहीं है। सबसे पहली बात तो ये है कि आपको फंक्शनल ग्रुप के बारे में पता होना चाहिए, है ना। अब एल्डिहाइड्स और कीटोन्स होते क्या है, तो आपको पता होगा कि ये वाला जो ग्रुप होता है C double bond O H, इसको हम कहते हैं एल्डिहाइडिक ग्रुप, है ना। इसको हम कहते हैं एल्डिहाइडिक ग्रुप। जिनके साथ भी ये जुड़ा रहता है तो वो वाला कंपाउंड क्या बन जाता है, वो एल्डिहाइड हो जाता है, ठीक है। दूसरा हमारे पास क्या है, कीटोन्स। कीटोन हमारे पास क्या होते हैं, कीटोन हमारे पास क्या हो जाते हैं, R C double bond O R. ये वाला ग्रुप हमारे पास क्या हो जाता है, ये वाला ग्रुप ये हमारे पास कीटोन वाला हो जाता है, ये हमारे पास जो है एल्डिहाइड वाला हो जाता है, ठीक है। एल्डिहाइड और कीटोन में अंतर क्या होता है, यहाँ पर देखिए, मैं ये छोटी छोटी बातें आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि ये छोटी छोटी बातें ही प्रॉब्लम्स को क्रिएट करती है, है ना। यहाँ पर मैं आपको बता तो रहा हूँ कि एल्डिहाइड और कीटोन जो है हमारे पास ये isomerism शो कर सकते हैं, लेकिन जब तक आपको एल्डिहाइड और कीटोन का ही पता नहीं होगा तो आपको ये रटना ही पड़ेगा फिर, ठीक है। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप छोटी छोटी चीज़ों को भी समझिए यहाँ पर। सो एल्डिहाइड और कीटोन, एल्डिहाइड और कीटोन में बेसिक डिफरेंस क्या है? एल्डिहाइड और कीटोन में बेसिक डिफरेंस बस एक जगह आ जाता है। यहाँ पर देखिए आप, एल्डिहाइड, ये मैं अगर बताऊँ, ये सी है, डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पर एच हो जाता है हमारे पास, ये हमारे पास एल्डिहाइड ग्रुप है, सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पर हमारे पास एक जगह एच। इस तरह से मैं इसको बनाता हूँ, इस तरह से आपको बेटर समझ पाओगे।
यहाँ पर मैं आपको अलग तरीके से इसको बताता हूँ। सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पर हमारे पास आर आर। जो एल्डिहाइड्स हमारे पास होते हैं, एल्डिहाइड में हमारे पास बन जाता है सी डबल बॉन्ड ओ, एक तरफ उसमें आर हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। हालांकि एक ही एल्डिहाइड हमारे पास ऐसा होता है जिसके अंदर की एक भी एल्काइल ग्रुप नहीं लगा होता है। बाकी सभी में एल्डिहाइड में क्या होता है, एक एल्काइल ग्रुप होता है। ये आर क्या है, आर एक चेन है, जैसे कार्बन और हाइड्रोजन की हमने लंबी लंबी चेन देखी थी, ये वो आर है, ठीक है। और यहाँ पर देखो C double bond O H, इसको हम कहते हैं एल्डिहाइड, जिसमें भी ये वाला ग्रुप लगा होगा, जिस भी चेन के साथ ये वाला ग्रुप लगा होगा। अब एक हमारे पास आ जाता है फॉर्मेल्डिहाइड। फॉर्मेल्डिहाइड का फॉर्मूला होता है H C double bond O H. ये फॉर्मेल्डिहाइड एक ऐसा प्राणी है, है ना, ये एक ऐसा प्राणी है जिसके अंदर क्या होगा, ये एकमात्र ऐसा एल्डिहाइड है जिसके अंदर की एल्काइल ग्रुप नहीं लगा होता। बाकी जितने भी एल्डिहाइड आप, आप देखोगे उनमें एक हमारे पास एल्काइल ग्रुप लगा रहता है, इस तरह से, इस तरह से एक एल्काइल ग्रुप होगा और लास्ट में क्या होगा, C double bond O H. जबकि जो हमारे पास कीटोन्स होते हैं उसमें एक डिफरेंस क्या है, उसमें देखिए क्या है, यहाँ पर क्या है, सी डबल बॉन्ड ओ, एक तरफ आर है एक तरफ एच है। जबकि जो कीटोन्स आते हैं हमारे पास उसमें होगा सी डबल बॉन्ड ओ, एक तरफ नहीं, यहाँ पर दोनों तरफ आर का होना जरूरी है। मतलब दोनों जगह यहाँ पर हमारे पास क्या होगा, दोनों जगह हमारे पास जो है एल्काइल ग्रुप यहाँ पर होंगे। सो ये आपने देख लिया होगा। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि ये दोनों कैसे isomerism को शो कर सकते हैं, मतलब जो कीटोन्स है और जो हमारे पास एल्डिहाइड्स है वो किस तरह से जो है isomerism शो करते हैं, वो यहाँ पर हम देखेंगे अभी। इसको अगर हम देखें, ये मेरे पास एक एल्डिहाइड हो गया, ठीक है, ये मेरे पास एक एल्डिहाइड हो गया, जबकि C H three C double bond O C H three, ये मेरे पास कीटोन हो गया। तो यहाँ पर अगर हम देखें इसको, ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास एल्डिहाइड ग्रुप है। यहाँ पर देखिए ये एल्डिहाइड ग्रुप यहाँ पर लगा हुआ है, ठीक है। ये हमारे पास पर कीटोन दिया हुआ है, ठीक है। इसको आप देखिए ये कीटोनिक ग्रुप है, सी डबल बॉन्ड ओ, इस तरफ भी आर, उस तरफ भी आर, ठीक है। ये हमारे पास कीटोन है, ये हमारे पास जो है क्या है, ये हमारे पास एल्डिहाइड। तो ये दोनों भी किसमें हमें दिख रहे हैं, ये दोनों भी क्या शो कर रहे हैं, ये दोनों भी जो है यहाँ पर isomerism को शो कर रहे हैं। कौन सा isomerism शो कर रहे हैं ये, ये जो है हमारे पास functional group isomerism शो कर सकते हैं, कर रहे हैं। दोनों में अगर देखा जाए तो कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन सेम है, सेम नंबर है उनका, ठीक है। लेकिन डिफरेंस कहाँ है, डिफरेंस यहाँ पर है फंक्शनल ग्रुप की वजह से। यहाँ पर कीटोनिक ग्रुप है, जबकि यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो है हमारे पास एल्डिहाइडिक जो है ग्रुप यहाँ पर हमारे पास दिया हुआ है। आ, इसका नाम अगर देखा जाए तो नाम, नाम इसका लिखेंगे I U P S name, methyl ethyl methane ethane propane, propane L यहाँ पर लगेगा, क्योंकि यहाँ पर जो है एल्डिहाइड ग्रुप, एल्डिहाइड ग्रुप यहाँ पर लगा हुआ है, तो यहाँ पर क्या लगेगा, यहाँ पर हमारे पास एल लगेगा। और दूसरे का अगर हम लिखना चाहे तो ये वाला हमारे पास जो है हो जाएगा। तो ये हमारे पास थे एल्डिहाइड और कीटोन। अब नेक्स्ट आ जाते हैं हमारे पास थर्ड आ जाते हैं इसमें, इसी में ही जो functional group isomer है काफ़ी लंबा है, एक और आप लिखोगे इसी में ही एक ऐसा पेयर जो isomerism को शो करता है, तो उसमें आप लिखोगे carboxylic acids and esters, carboxylic acids and esters, carboxylic acid and esters, and esters. इसमें हम देखेंगे अभी कि क्या क्या है इसमें। कार्बोक्सिलिक एसिड, जैसा कि आपको पता होगा कि ये वाला जो ग्रुप होता है हमारे पास C double bond O O H, इसको हम कार्बोक्सिलिक ग्रुप कहते हैं। ये वाला जो ग्रुप कभी भी अगर लगा रह, लगा रहता है तो इसको हम क्या कहते हैं, सॉरी थोड़ा सा यहाँ पर डिस्टर्बेंस आ गया था, सो सॉरी गाइस, यहाँ पर थोड़ा सा डिस्टर्बेंस हो गया था। यहाँ पर इस तरह के बड़े-बड़े एपिक फेलियर होते रहते हैं, है ना। अभी जो ट्राइपॉड था वो मेरे ऊपर ही गिर गया था, है ना, तो इसको आप इग्नोर कर दीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए कार्बोक्सिलिक एसिड्स एंड एस्टर्स, जो कार्बोक्सिलिक एसिड, पहले तो मैंने आपको कहा, पहले तो हमें बेसिक पता होना चाहिए, ठीक है। कार्बोक्सिलिक एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड तो आप लोअर क्लासेस से पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है। सी ओ ओ एच जो आपने पढ़ा होगा, ये वाला जो ग्रुप लगा रहता है उसको हम कार्बोक्सिलिक ग्रुप कहते हैं, ठीक है। जो कार्बोक्सिलिक ग्रुप है और जो हमारे पास एस्टर्स रहते हैं, अब एस्टर हमारे पास क्या है, एस्टर हमारे पास इस ग्रुप को हम कहते हैं C double bond O O R. ये वाला जो ग्रुप होता है इसको हम एस्टर वाला ग्रुप कहते हैं, ठीक है। इनको हम एस्टर्स कहते हैं, जिनके साथ भी ये लगाओ तो वो एस्टर्स बन जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि किस तरह से जो है ये दोनों भी जो है isomerism को शो करते हैं। कैसे शो करते हैं, यहाँ पर एक कंपाउंड हम लिखते हैं, एक कंपाउंड हम यहाँ पर लिख लेते हैं C two H four O two, आप लिखते जाइएगा show two isomers, two isomers, है ना, शो टू isomers. अब कौन कौन से शो करेगा हम यहाँ पर लिखते हैं। पहला हम देखेंगे ये वाला जो हम यहाँ पर कंपाउंड देख पा रहे हैं ये कार्बोक्सिलिक एसिड की फॉर्म में भी रहता है और ये वाला जो है एस्टर्स की फॉर्म में भी रहेगा। कैसे रहेगा ये हम यहाँ पर एक एक करके हम जो है इसको जो है डिस्कस करेंगे। यहाँ पर C double bond O O H, ठीक है। और जो दूसरा, दूसरा हम इसी को अगर लिखना चाहे तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं C H three. तो ये दोनों फॉर्म हमारे पास इसकी आ जाती है। ये वाला जो कंपाउंड हमारे पास आया ये दो फॉर्म में रह सकता है, ये इस फॉर्म में भी रह सकता है, ये इस फॉर्म में भी रह सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, अगर आप दोनों के अंदर जो है कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन को अगर आप काउंट करोगे तो सेम नंबर आएगा, कार्बन हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का, मतलब इनका जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है वो सेम है, है ना। जितनी एंटिटी से ये बना हुआ है उतनी एंटिटी से ये भी बना हुआ है, लेकिन डिफरेंस कहाँ पर क्रिएट हो रहा है? डिफरेंस यहाँ पर क्रिएट हो रहा है फंक्शनल ग्रुप की वजह से। यहाँ पर देखिए कार्बोक्सिलिक ये ग्रुप है तो यहाँ पर जो है एस्टर वाला है, ठीक है। तो इनको हम क्या कहते हैं? इनको हम कहते हैं functional group isomers, जिनमें डिफरेंस किसकी वजह से क्रिएट हो रहा है? डिफरेंस हमारे पास क्रिएट हो रहा है फंक्शनल ग्रुप की वजह से, बाकी चीज़ सेम है, ठीक है। सो ये हमारे पास हो गया। तो ये लास्ट था हमारे पास थर्ड जो हमारे पास structural isomers है, स्ट्रक्चरल नहीं सॉरी, जो हमारे पास functional group isomer था वो हमारा कंप्लीट हो गया। इसके बाद हम आ जाते हैं मेटामेरिज्म के अंदर। जो मेटामर्स होते हैं हमारे पास वो क्या होते हैं? मेटामर्स, पहले इसकी डेफिनेशन हम लिख लेते हैं। मेटामर्स, फर्स्ट इसकी डेफिनेशन हम लिख, लिखते हैं। What are metamers? The compounds, the compounds having same, having same molecular, having same molecular formula, molecular formula but having, but having different, but having different, but having different number of, but having different number of, number of carbon atoms, carbon atoms on the either side of, on the either, on the either side of functional group, on the either side of functional group. तो ये मेटामर्स हमारे पास क्या है, इसको आगे आप अगर लिखना चाहिए the and the phenomenon is known as, इसमें एक, एक लाइन आप और ऐड कर दो, the phenomenon is known as, the phenomenon is known as मेटामेरिज्म, ये आपको पूछा जा सकता है, इज नाउन एज मेटामेरिज्म। तो ये मेटामर हमारे पास क्या हो गया, मेटामर हमारे पास कुछ ऐसे कंपाउंड्स होते हैं जिनमें क्या होगा, ये एक isomerism, ये देखिए मेटामर, मेटामर आइसोमर का ही एक टाइप है, ठीक है। मेटामर हमारे पास क्या है, अगर देखा जाए तो ये position isomer का ही एक टाइप है, position isomer ही एक टाइप से आप इसको देख सकते हो। जो हमने इससे पहले जो position isomer डिस्कस किया सेम चीज़ है, लेकिन यहाँ पर स्पेशली वहाँ पर देखिए position isomer में क्या होता था, सब्स्टिट्यूएंट ग्रुप भी हो सकता था, फंक्शनल ग्रुप भी हो सकता था, डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड भी हो सकता था, उनकी पोजीशन के आधार पर होता था डिसाइड। लेकिन जो हमारे पास ये मेटामर है उसमें हम स्पेशली फंक्शनल ग्रुप को ही लेते हैं, ठीक है। उसमें हम देखते हैं कि जो फंक्शनल ग्रुप हमारे पास लगा हुआ है तो उसके लेफ्ट साइड में राइट साइड में जो हमारे पास जो कंपाउंड रहते हैं, दो कंपाउंड अलग अलग कंपाउंड, तो उनमें जो है अलग अलग रहता है, वो लेफ्ट और राइट साइड में नंबर जो कार्बन एटम्स का है वो अलग अलग रहता है। कैसे रहता है, जो एग्जाम्पल हम देखेंगे उससे आप इजीली जो है समझ पाओगे, ठीक है। ये आपने लिख लिया होगा, इसको नोट कर लिया होगा आपने। नेक्स्ट हम एग्जाम्पल देख ले, इसमें एग्जाम्पल देख लेते तो आप यहाँ पर इसको समझ जाओगे। मेटामर्स का एग्जाम्पल अगर हम देखें, फर्स्ट हमारे पास ये वाला आ जाता है और सेकंड अगर हम देखें इसको मैं थोड़ा ऊपर लिख लेता हूँ ताकि आप इसको जो है इजीली देख पाओ।